Hello guys, how are you guys? I hope guys all are doing good and in this video हम बात करेंगे ब्रैकियल प्लेक्सस बारे में। और ब्रैचियल प्लेक्सस क्या होता है ना, प्लेक्सस मीन्स नेटवर्क होता है, नर्व सेल होते हैं जो नेटवर्क नर्व जो अपर एक्सट्रीमिटी को जाता है, ये सब होता है ब्रैकियल प्लेक्सस। और उसका ओरिजिन कहाँ होता है ना, anterior rami of lower four cervical nerve and first thoracic nerve, जैसे C five, C six, C seven और सी एट और उसके साथ टी वन, तो फाइव हो गया। हमारा जो नेटवर्क होता है मोस्टली हमारा स्पाइनल CORD से शुरू होता है और हमारा जो अपर एक्सट्रीमिटी को जाता है, तो ये अपर एक्सट्रीमिटी का जितना नर्व होता है उसको बोलते हैं ब्रैकियल प्लेक्सस। तो बुक में दिया हुआ है, आप देख सकते हो इसको, तो इसी पे आप देख सकते हो जैसे, जैसे हमारा जो ब्रैकियल प्लेक्सस होता है वो ओरिजिन होता है anterior rami of C five to T one, जैसे C five, C six, C seven and C eight and T one, जो लोअर फोर सर्विकल नर्व होता है और first thoracic nerve T one. तो ये हो गया हमारा फाइव, क्या होता है फाइव हो गया रूट, तो वन टू थ्री फोर फाइव, ये फाइव रूट हो गया। और उसके साथ क्या होता है, जितना फाइव रूट होता है उससे क्या होता है ना, थ्री TRUNK बनाता है। जैसे आप देख सकते हो ये हो गया superior, superior middle and superior middle and inferior. आप बोल सकते हो जो अपर मिडिल एंड लोअर, ऐसे ही बोल सकते हो याद करने के लिए। तो सुपेरियर मिडिल एंड इन्फेरियर। तो जो TRUNK पार्ट होता है, जो trunk part, trunk and root part होता है हमारे नेक रीजन पे रहता है, TRUNK एंड रूट हमारे नेक रीजन पे होता है। और DIVISION क्या होता है ना, जो बिहाइंड द क्लाविकुलर बोन, जो क्लाविकुलर बोन है उसके पीछे रहता है, एंड CORD और उसके बाद जो ब्रांच होता है एक्सिला में प्रेजेंट होता है। तो उसी के साथ हम देखेंगे अभी superior trunk, middle trunk and inferior trunk. और उसी से जो जितना थ्री TRUNK, TRUNK होता है उसी से सिक्स DIVISION होता है। जैसे सबका, सबका एंटीरियर DIVISION एंड सबका पोस्टीरियर DIVISION होता है। जैसे सुपेरियर हो गया, सुपेरियर का anterior division and posterior division, उसी तरह का जो मिडिल का anterior division and posterior division, और इंफीरियर TRUNK का उसी तरह का posterior division and anterior division. तो जितना भी हमारा सबका जो पोस्टीरियर DIVISION होता है, जैसे देख सकते हो आप, जैसे सुपेरियर, सुपेरियर TRUNK का, सुपेरियर TRUNK का posterior division and middle trunk का posterior division and inferior trunk का पोस्टीरियर DIVISION, ये सब तीनों पोस्टीरियर DIVISION क्या बनाता है, वो होता है पोस्टीरियर CORD हो जाएगा, पोस्टीरियर CORD, इसको बोलते हैं पोस्टीरियर CORD. तो उसी तरह का आप देख सकते हो सुपेरियर, सुपेरियर का क्या होता है, सुपेरियर, सुपेरियर TRUNK होता है, सुपेरियर TRUNK का anterior division, anterior division lateral cord बनाता है। और उसी तरह का मिडिल TRUNK का, मिडिल TRUNK का, का एंटीरियर DIVISION वो भी से लैटरल CORD बनाता है।
और इन्फेरियर, इन्फेरियर क्या कहता है, इन्फेरियर TRUNK, इन्फेरियर TRUNK का एंटीरियर DIVISION क्या होता है, जो मेडियल होता है, मेडियल CORD बनाता है। फिर जो पोस्टीरियर DIVISION होता है, पोस्टीरियर DIVISION, पोस्टीरियर DIVISION होता है वो रेडियल नर्व बनाता है, वो ब्रांचेस होता है, रेडियल ब्रांचेस। और रेडियल के साथ साथ उसका और एक जो प्रॉक्सिमल ब्रांच होता है उसको बोलते हैं, अ, ऑक्सिलरी नर्व। और उसी तरह का जो हमारा जो लैटरल CORD होता है, लैटरल CORD का, लैटरल CORD का टू ब्रांचेस होता है, जैसे एक है मस्कुलोक्यूटेनियस और एक उसका लैटरल रूट एंड मेडियल का मेडियल रूट, वो बनाते हैं मीडियन नर्व। और उसी तरह का हमारा जो मीडियल CORD होता है, मीडियल CORD बनाता है अल्नर नर्व। ये हो गया सब जितना भी हो गया वो टर्मिनल ब्रांच हो गए। और ये हमारा क्या फाइव टर्मिनल ब्रांच फॉर्मेशन करता है। जैसे हम पहले देख सकते हो इसमें फाइव होता है, फाइव रूट एंड थ्री होता है, थ्री TRUNK होता है, फिर उसके बाद सिक्स DIVISION होता है और सिक्स DIVISION के बाद फिर से थ्री CORD होता है और CORD के बाद फाइव टर्मिनल ब्रांच होता है और वो ब्रांचेस टर्मिनल ब्रांच होते हैं। तो उसके बाद देखेंगे पेपर में आपको जो ट्रिक है उसको समझा दूँगा, वो इजी होगा समझने के लिए। तो इसी पे आप देख सकते हो ये हो गया हमारा जो anterior rami of five DIVISION और five root, anterior rami of five root, जैसे देख सकते हो C five to T one, ये हो गया लोअर फोर सर्विकल नर्व और first thoracic nerve T one. तो one two three four five, तो उसी से फाइव ऐसे रूट निकलता है, उसको क्या बोलते हैं, रूट निकलता है, तो उसको रूट बोलते हैं। ये हो गया one two three four five root, ये हो गया रूट, रूट हो गया। फिर फाइव रूट से क्या होता है ना, थ्री TRUNK निकलता है, तो TRUNK, ये TRUNK हो गया। तो TRUNK जो होता है ये हो गया, जैसे आप देख सकते हो ये हो गया अपर TRUNK, अपर TRUNK, ये हो गया मिडिल TRUNK और ये हो गया लोअर TRUNK, लोअर TRUNK, ये हो गया lower TRUNK, middle TRUNK and upper TRUNK. तो उसी के साथ, उसके साथ क्या होता है, तो upper TRUNK, lower TRUNK and middle TRUNK जो होता है उससे क्या होता है ना, सिक्स, सिक्स DIVISION होता है। तो ये हो गया अपर TRUNK का एंटीरियर DIVISION और ये हो गया अपर TRUNK का पोस्टीरियर DIVISION। फिर उसके साथ जो मिडिल TRUNK का एंटीरियर DIVISION, मिडिल TRUNK का पोस्टीरियर DIVISION, लोअर TRUNK का anterior DIVISION and lower TRUNK का पोस्टीरियर DIVISION. तो सिक्स DIVISION होता है। तो फा-, सिक्स DIVISION से फिर क्या होता है, थ्री CORD होता है। एक हो गया लैटरल CORD, लैटरल CORD और एक होता है मिडिल CORD और मिडिल CORD और मीडियन CORD और एक होता है देखिए और एक होता है पोस्टीरियर CORD, पोस्टीरियर CORD. ये हो गया थ्री CORD हो गया, एक हो गया लैटरल CORD और एक होता है मिडिल और मीडियन CORD और एक होता है पोस्टीरियर CORD. इसी से एक गया लैटरल CORD का ऐसे होता है लैटरल रूट और एक मीडियन CORD जो होता है उसका मीडियन रूट, यह मीडियन रूट और लैटरल रूट इसको बोलते हैं। ये हो गया लैटरल रूट, ये हो गया मीडियन रूट। तो lateral root and this is median root. तो इसी से जो ब्रांच फॉर्मेशन करता है, ये जो ब्रांच फॉर्मेशन करता है उसको बोलते हैं मीडियन नर्व, मीडियन नर्व। तो आप देख सकते हैं ये जो लैटरल CORD का लैटरल रूट और मीडियल CORD का मीडियल रूट से जो नर्व फॉर्मेशन करता है उसको क्या बोलते हैं, मीडियन नर्व। तो उसी तरह का जो हमारा लैटरल CORD, लैटरल CORD एक ब्रांच फॉर्मेशन करता है और एक मीडियन CORD ब्रांच करता है। तो लैटरल CORD का जो होता है मस्कुलोक्यूटेनियस, ये हो गया musculocutaneous nerve, cutaneous nerve, musculocutaneous nerve. और जो मीडियन CORD से जो फॉर्मेशन होता है उसको बोलते हैं ulnar, ulnar nerve, ulnar nerve. और एक होता है हमारा जो पोस्टेरियर CORD होता है, पोस्टेरियर टू ब्रांच फॉर्मेशन होता है और जो पहला वाला ब्रांच होता है उसको बोलते हैं radial nerve, radial nerve and और एक होता है एक्सिलरी नर्व, एक्सिलरी नर्व। और जो रेडियल नर्व होता है उसका जो रूट वैल्यू होता है, रूट वैल्यू होता है C five, C six, C seven, C eight and T one सब होता है रूट वैल्यू पे, क्योंकि उसका जो पोस्टीरियर DIVISION होता है सबका पोस्टीरियर DIVISION आता है तो रूट वैल्यू उसी पे होता है। उसी तरह का जो अल्नार नर्व होता है उसका रूट वैल्यू होता है देख सकते हो आप C eight, C eight and T one, उसका रूट वैल्यू अल्नर नर्व का C eight and T one. और मीडियन, मीडियन नर्व जो होता है, मीडियन नर्व का भी जो रूट वैल्यू होता है, median and the radial nerve जो दोनों होता है उसका जो रूट वैल्यू होता है C five, C six, C seven, C eight and T one, ये सब, सब होता है। और जो लेटरल CORD होता है एक फॉर्मेशन करता है ब्रांच, और मेडियल CORD होता है उसमें थ्री ब्रांच फॉर्मेशन करता है, और पोस्टीरियर CORD पे तीन ब्रांच फॉर्मेशन करता है। और जो ये होता है जो पोस्टीरियर CORD का जो ब्रांच होता है वो सुपेरियर सबस्कापुलर नर्व, ये सुपेरियर और आप बोल सकते हो upper subscapular nerve, upper subscapular, subscapular nerve and और एक होता है अपर होता है और एक lower, lower subscapular nerve, lower और inferior subscapular nerve, scapular subscapular nerve. और एक होता है जो बीच वाला रह गया वो नर्व टू लाटिसमस डोर्साई और thoracodorsal nerve, nerve to latissimus, latis, latissimus dorsi, dorsi और थोराकोडोर्सल नर्व। तो उसी तरह का आप मीडियन CORD पे देख सकते हो, मीडियन पे जो मीडियन पेक्टोरल नर्व होता है और लैटरल पेक्टोरल नर्व, ये हो गया मीडियन, मीडियन पेक्टोरल नर्व। और होता है median cutaneous nerve of arm and median, median cutaneous nerve of arm, arm होता है। और एक होता है median cutaneous nerve of forearm. उसी तरह का जो लैटरल CORD होता है, लैटरल CORD पे होता है मीडियन पेक्टोरल नर्व, तो लैटरल CORD पे होगा lateral pectoral nerve, lateral pectoral nerve, lateral pectoral nerve. तो अपर TRUNK से टू ब्रांचेस फॉर्मेशन होता है, एक होता है सुप्रास्कापुलर और एक होता है nerve to subclavius, suprascapular, suprascapular and ये सेकंड वाला हो गया nerve to subclavius, subclavius, nerve to subclavius. और जो रूट से ही फॉर्मेशन करता है, TRUNK से दो फॉर्मेशन करता है ऐसे इनर्वेशन, और एक रूट से होता है, रूट ओनली सी फाइव से होता है, उसको क्या बोलते हैं, dorsal scapular nerve, dorsal scapular nerve. और जो C five C five C six C seven और ये सबका जितना रहता है, जो आप देख सकते हो ये हो गया C five C six C seven and जो तीनों रूट से एक फॉर्मेशन करता है, नर्व फॉर्मेशन करता है, उसको क्या बोलते हैं? Long thoracic nerve, long thoracic thoracic nerve. और इसका इनर्वेशन मोस्टली होता है हमारा जो सिराटस एंटीरियर को सप्लाई करता है, सिराटस एंटीरियर। रूट वैल्यू सबका आप देख सकते हो। रूट वैल्यू, रूट वैल्यू क्या होता है? जो रेडियल नर्व का रूट वैल्यू, रूट वैल्यू होता है C five to T one, root value सब होता है इसी पे। और अल्नार नर्व का रूट वैल्यू होता है, अल्नार नर्व का ओनली टू होता है, जैसे six eight and T one. और मीडियन नर्व का रूट वैल्यू सब होता है, रूट वैल्यू होता है C five to T one, C five to T one root value. और क्योंकि इसमें सबसे जो क्वेश्चन में आएगा तो सबसे डोमिनेंट होता है रेडियल नर्व, देन उसके बाद होता है medial nerve, radial and medial. तो उसके बाद मस्कुलो क्यूटेनियस, मस्कुलो क्यूटेनियस होगा, उसका root value C five C six and C seven, ये तीनों हो गया root value of musculocutaneous nerve. फिर से उसका रिवीजन कर लेते हैं। पहले क्या होता है ना, anterior rami of C five to T one से ही ओरिजिन होता है brachial plexus, lower four cervical nerve और फर्स्ट थोरेसिक नर्व। तो इसी पे शुरुआत होता है, जैसे ओरिजिन होता है। और उसका क्या होता है, जो ये C five C six C seven C eight and T one रहता है वो फाइव रूट रहता है। और फाइव रूट से क्या होता है, थ्री TRUNK फॉर्मेशन करता है और थ्री TRUNK से सिक्स DIVISION होता है, जैसे anterior division upper trunk and anterior division of upper trunk and anterior division of lower trunk. तो जिन क्या होता है ना, लैटरल, उसके बाद होता है थ्री CORD होता है, जैसे lateral cord and median cord and posterior cord. तो लैटरल CORD कैसे बनता है, जैसे आप देख सकते हो जो अपर TRUNK का anterior division and middle trunk का एंटीरियर DIVISION, तो दोनों मिलके होता है लैटरल, लैटरल CORD. तो उसी तरह का जो, उसी तरह का जो पोस्टीरियर मीन्स जो लैटरल TRUNK रहता है, लैटरल TRUNK का एंटीरियर DIVISION पे मीडियन नर्व फॉर्मेशन करता है और सबका पोस्टीरियर DIVISION, जैसे अपर TRUNK का पोस्टीरियर DIVISION, मिडिल TRUNK का posterior division and lower trunk का posterior division posterior cord formation करता है। और जो लैटरल CORD रहता है वो lateral cord, median cord and posterior cord. तो लैटरल CORD रहता है वो मस्कुलोक्यूटेनियस नर्व फॉर्मेशन करता है, ब्रांच फॉर्मेशन करता है। और उसके और लैटरल CORD का lateral root and medial cord का मीडियल रूट, ये दोनों मिलके क्या होता है ना, मीडियन नर्व फॉर्मेशन करता है और median cord ulnar nerve formation करता है। और उसी तरह का जो पोस्टीरियर CORD रहता है, दो ब्रांच होते हैं, दो ब्रांच होते हैं, जैसे देख सकते हो ये हो गया रेडियल ब्रांच, ये हो गया रेडियल नर्व, और एक होता है एक्सिलर, एक्सिलर नर्व, ये हो गया दोनों उसका इनर्वेशन होता है पोस्टीरियर CORD का। तो उसी तरह का लैटरल CORD के एक ब्रांच होता है लैटरल पेक्टोरल नर्व, और मीडियन का उसी तरह का तीन होते हैं, तीन ब्रांचेस होते हैं मीडियन CORD का, medial pectoral nerve, medial cutaneous nerve of arm and medial cutaneous nerve of forearm. तो उसी तरह का पोस्टीरियर CORD का थ्री DIVISION होता है, three sorry posterior division, posterior cord का थ्री ब्रांच होता है, जैसे upper subscapular nerve and nerve to latissimus dorsi and lower subscapular nerve. उसी तरह का रहता है ओनली, ओनली जो अपर TRUNK रहता है उसका टू ब्रांचेस होता है, एक होता है सुप्रास्कापुलर और एक होता है नर्व टू सबक्लावियस। इस तरह का रूट से भी होता है, रूट देख सकते हो, ये है dorsal scapular nerve C five root से फॉर्मेशन करता है, और C five C six C seven जितना भी रूट रहता है तीनों, तीनों रूट का एक इनर्वेशन होता है, ब्रांच फॉर्मेशन करता है। जैसे लॉन्ग थोरासिक नर्व, ये सिराटस एंटीरियर जो मसल रहता है नर्व इनर्वेशन सप्लाई होता है long thoracic nerve R T D C B. तो R T D B root trunk division cord branches, root five trunk three division six cord three branch five. ये हो गया brachial plexus. I hope guys इस वीडियो आपको पसंद आई होगी, पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you so much for watching.